नवरात्र का आज छठा दिन है यानी के शष्ठी और पिछले छे दिनों से देश के प्रधान मंतरी उपवास पर हैं और उपवास भी ऐसा कि अनका एक दाना नहीं खाया है अन्न तो क्या प्रधानमंत्री मोदी ने फल तक नहीं खाया, सिर्फ पानी पीकर मोदी उपवास कर रहे हैं बावजूद इसके प्रधानमंत्री मोदी की व्यस्तता में कोई कमी नहीं है उनके कारक्रमों की भीड में कोई कमी नहीं है लेकिन उनके चेहरे पर थकान का कोई निशान नहीं दिखता उनकी आवास की खनक कमजोर नहीं पड़ती मोदी बिना रुके बिना ठके उर्जा से भरपूर अपने चित परिचत अंदाज में ही दिखाई देते हैं सवाल यह है कि मोदी को इतनी उर्जा मिलती कैसे है कैसे व्रत में बिना विराम और बिना आराम के मोदी काम करते रहते हैं माता के दर्शन करने के लिए एक प्रकारते मैं कहूं तो मा की गोद में ही हमारी जिन्दगी भीती है भारत माता की भारत माता की जब मा सुकी होती है तो परिवार सुकी होता है ठीजी खुकी होता है तो समाजी होता है और समाजी शुकी होता है तो देश शुकी होता है मेरे भाई पोल्वर यंभे अलिक मिलिक वर्गव式 ध tämä करी जाज ये थम्यजल सिता कंद ये सिछा के नयने माध्यम प्रधान मंत्री मोधी की ये हुंकार सुनकर कौन कहेगा कि वो पिछले पाँच दिन से सिर्फ पानी पीकर रह रहे हैं एक के बाद एक पीम मोधी के ताबर तोड कारक्रमों को देखकर कौन कहेगा कि वो बिना अन्निके चलते जा रहे हैं पिछले चार दशक से प्रधान मंत्री मोधी नवरात्री का उपवास कर रहे हैं लेकिन ये बात कैसे भूली जा सकती है कि हर साल उनकी उम्र बढ़ रही है और 72 साल की उम्र के बावजूर पीम मोधी के एक्शन में कोई कमी नहीं दिखती लगभग हर साल नवरात्री के दोरान उनके उपवास पर देश में ये चर्चा शुरू हो जाती है कि आखिर मोधी बिना अन्निखाय बिना नमक ग्रहन किये सिर्फ नीम्बू पानी पीकर इतने उर्जवान कैसे दिख पाते हैं ये चर्चा इसलिए शुरू होती है क्योंकि ये साधारन बात नहीं है और इस बार तो पीए मोधी ने और हैरान कर दिया है नवरातिरी का उपवास है और उन्होंने एक दिन के भीतर साथ साथ कारिक्रमों में शिर्कत की वो भी चेहरे पर बिना किसी शिकन के 30 सितंबर को प्रधान मंतरी मोधी अपने दो दिन के गुजरात दौरे पड़ थे और उनके दौरे का दूसरा दिन था सुबा सारे 10 बचे सबसे पहले प्रधान मंतरी मोधी ने गांधी नगर में वन्दे भारत को हरी जंडी दिखाई मोधी ने गांधी नगर से मुंबई के बीच चलने वाली देश की तीसरी वन्दे भारत का सिर्फ उद्घाटन नहीं किया बलकि गांधी नगर से अहम्दाबाद के बीच सफर भी किया सफर के साथ साथ तमाम सुविधाओं की जानकारी ली और ट्रेन में चालक दल से बातचीत भी की करीब सवा घंटे का यी कारिकरम खत्म होते ही सुभा ग्यारा बचकर पैतालिस मिनट पर पीम मोदी एहम्दाबाद में दूसरे काम को अंजाम देने पहुचे पीम मोदी ने एहम्दाबाद मेट्रो को हरी जंडी दिखाई और फिर मेट्रो में सवारी की मेट्रो में सफर करते हुए मोदी ने छात्राओं से बाद चीत की और मेट्रो में मौजूद यात्रियों से भी मुलाकात की गुजरात को वंदे भारत और मेट्रो की दो सौगात देने के बाद दो पहट दो बजे पीम मोदी का तीसरा कारिकरम हुआ जिसमें उन्होंने जनसभा को संबोधित किया भारत माता की भारत माता की दो पहर हो चुकी थी तेज गर्मी थी लेकिन पीम मोदी की उरजा में कोई कमी नहीं दिख रही थी उनके चेहरे पर ठकान के निशान नहीं थे और इसलिए जब पीएम मोधी माईक के सामने आये तो पूरे 31 मिनट तक बोलते रहे और उनके जोशीले भाशन पर लोग तालिया फीदते रहे हवाई जहाज में यातरा करते समये अंदर जितनी आवाज आती है में बंदे भारत ट्रेन में वो आवाज शायद सोवे हिस्से की हो जाती है दिन के कारिकरम ने पढ़ गए लेकिन खत्म नहीं हुए थे अब शाम के कारिकरमों की बारी थी शाम साड़े छे वजे प्रधान मंत्री मोदी का अंबाजी में रोडशो होना था दोरो तरफ भीड का भारी हुजूम था गाड़ी धीरे धीरे चल रही थी लेकिन वक्त ज्यादा लग रहा था अंबाजी सरकेल से अंबाजी मंदिर तक कुछी दूर का रोडशो था लेकिन पीम हर किसी का अभिवादन करते हुए आगे बढ़ रहे थे करीद दो घंटे बाद यानी रात साड़े आट बजे पीम मोधी के पाचवे कारिकरम का वक्त हो चुका था प्रधार मंत्री मोधी ने अंबाजी के मंदिर में दर्शन और पूजा की रात के नौ बज चुके थे और अब प्रधार मंत्री मोधी गवर परवत पर आर्थी करने वाले थे जो शक्ति शानी लोग होते हैं प्रधार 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 इसके बाद सड़क के रास्ते प्रधानमंत्री गुजरात के अमबाजी से सीधे राजिस्थान के आबू रोड के लिए रवाना हुए तीस मिनट के सफर के बाद वो आबू रोड पहुँचे जहां उनका आखरी कारिकर्म था यहां जनसभा को संबोधित करना था लेकित तैसमें से काफो देर हो चुकी थी रात के दस बच चुके थे और नियम कहता है कि रात के दस बचे के बाद लाउड स्पीकर नहीं बज़ेगा इसलिए प्रधान मंत्री मोदी ने भी नियम नहीं तोड़ा और माइक का इस्तमाल नहीं किया मंच से खड़े होकर मजूद भीर से देर से आने के लिए माफी मांगी अब दस बच गए हैं मेरी आत्मा कहती है कि मुझे तानू नियम का पारण करना चाहिए और इसलिए मैं आप सबकी ख्रमा मानता हूँ लेकिन मैं आपको विश्वात दिराता हूँ इसके बाद प्रधान मंतरी मोधी सीधे दिल्ली के लिए रवाना हुए रात दो बचे मोधी दिल्ली पहुँचे और अगले दिन सुभा सुभा दस बचे दिल्ली के प्रगदी मैदान में 5G के कारिक्रम में पहुँचके जरा सोची इतने व्यस्ट कारिक्रम की ठकात रात में आ समय सोना, उपवास और वो भी बिना नमक और अमनवाला इसके बाद भी किसी कारिक्रम में ना तो देरी और ना ही सक्रियता में कोई कमी साल 2019 के लोकसभद चुनाव से पहले वीपी न्यूस को इंटर्व्यू लेते हुए प्रधान मंत्री मोदी ने ये भी बताया था कि शार्दिय नवरात्री उनके लिए कठिन होती है प्रधान मंत्री मोदी ने ये भी बताया था कि शार्दिय नवरात्री कठिन क्यों होती है उसमें मेरा थोड़ा समय अपना व्यक्तिगत साधना वगरे में थोड़ा जाता है इसमें उसमें मिझे उतना समय नहीं देना परता है उसमें मैं सिर्फ पानी लेता हूं और कुछ लेता है इसमें ऐसा नहीं है इसमें मैं मानी ये बताय करूगए इस नवरात्री को मैं पपीतन होगा तो फिर मैं पपीतन के सिवाए किसी जीजी को हाथ नहाता हूँ तो कैसे एक चीट पैकर करता हूँ पियम मोदी दोनों नवरात्री में उपवास पर रहते हैं चैत्र और शार्दिय नवरात्री का उपवास होता है चैत्र नवरात्री में पानी और एक टाइम फल खाते हैं जबकि शार्दिय नवरात्री में सिर्फ पानी पीकर उपवास करते हैं बिना किसी विराम और आराम के उपुवास में नॉन स्टॉप कारिकरम सर्फ एक दिन की कहानी नहीं है पीम मोधी पूरे नौ दिन तक इसी तरह काम करते है दिल्ली बीजेपी ने टुटर हैंजन पर एक वीडियो शेर करते हुए पीम मोधी के 100 घंटे का व्योरा पेश किया है 27 सितंबर को नवरात्री शुरू हुई थी और नवरात्री के पहले दिन मोधी आठ घंटे की यात्रा करके जापान पहुँचे थे बारा घंटे तक जापान में व्यस्त कारिकरम रहा आठ घंटे की यात्रा करके रात में दो बचे वापस भारत पहुँचे थे रसल मैं खुद चुकी गवा रहा हूँ मैंने कई लगभग आठ दस विदेश दौरवन के साथ किये हैं और लगाटार मैंने देखा है कि वो यती काम का इतना धुनी है कि जो उर्जा है शायद उनको काम से मिलती है और नवरातरी का बरत हो या हमने जो विदेश दौरों में देखा अकसर उन्हों ने चुना कि वो रात को अपना प्लेन लेते हैं तो पूरी रात उनको सफर करना पिर दिन भर उनको काम करना, नीबु पानी पी कर वो अपना समय भी दियाते हैं और 9 दिन का ब्रत पूरा करते हैं और उसी उर्जा के दम पर वो सारुजिनी कारकर्मों में भी हिस्सा लेते हैं पिछले तीन दिनों में जो उनके कारकरम रहें वो इसका सबसे बड़ा पतीख है जो एहमदाबास से सुरू होता है भाव नगर सूरत से चालू होता है और दिली के प्रगत मैदान में खत्म होता है तो ये लगातार उनके जो किये गए काम ये बताता है कि सक्ती में भी बहुत उर्जा होती है रात दो बज़े जापान से भारत आने के बाद भी अगले दिन सुभा नौ बज़े मोधी दफ्तर में मौजूद थे पूरे दिन फाइल ने प्टाने से लेकर कैबरेट मीटिंग तक करते रहे और अगले दिन यानि 29 सितंबर की सुभा सूरत के लिए रवाना हो गया सुभा दस बज़ कर चालिस मिनट पर सूरत में रोट्शो किया दोपहर धाई बज़े भावनगर में रोट्शो किया शाम साड़े साथ बज़े राश्ट्रे एक हेलो का आगाल्स किया और रात दस बज़े आरती में हिस्सा लिए यह सलसला रुकान है चलता रहा और चल रहा है उपुवास पूरा होने तक यूँ ही चलता रहेगा प्रधार मंत्री मोदी ने 2012 में अपने ब्लॉग में नवरात्री के उपुवास के बारे में पहली बार जिक्र किया था मोदी ने लिखा था कि उपुवास उनका वार्शिक आत्मशुद्धी व्यायाम है जो उन्हें हर रात अंबे मा के साथ बादचीत करने की शक्ती और शमता प्रदान करता है वरत के प्रभाव से उन्हें शक्ती मिलती है दिन भर व्यस्त होने के बाद भी मोदी नवरात्री में रात के वक्त शक्ती आराधना करते है मोदी के बिना विराम और बिना आराम वाले इस उपुवास पर सिर्फ देश ही नहीं दुनिया भी हैरान रह गई थी जब प्रधान मंत्री बनने के बाद मोदी पहली बार 2014 में सितंबर महीने में अमेरिका पहुँचे थे तक कालीन राष्ट्रुपती बराक ओबामा ने उनके सम्मान में वाइट हाउस में डिनर आयो जित गिया था लेकिन मोदी ने सर्फ गुनगुना पानी पिया था तब ओबामा भी हैरान रह गए थे और उन्होंने मोदी से इसका राज पूछा था प्रधान मंत्री मोदी ने इसका श्रे, योग और ध्यान को दिया था जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आये बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे